SDFC Millenia debit card के थुरू अगर आप transaction करते हैं या फिर आपके पास में Millenia credit card है उस card के थुरू आप transaction करते हैं तो आप अपने transaction पर maximum cashback कैसे आंग कर सकते हैं ज्यादा से ज्यादा cashback को आप कैसे receive कर सकते हैं इस regarding पूरी information इस वीडियो में आपके साथ मैं share करने वाला हूँ तो guys अगर आपके पास में भी SDFC bank का Millenia debit card है या फिर Millenia credit card आपने लेर का है तो ये वीडियो आपके लिए कापी important होने वाली है क्योंकि guys इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे interaction बताने वाला हूँ जिन interaction को अगर आप जाल लेते हैं तो आप अपने debit या भी credit card के थुरू ज transaction करेंगे जिस merchant के थुरू आप transaction करेंगे वहाँ पर आपको ज्यादा से ज्यादा cashback का benefit मिल सकता है क्योंकि दोस्तों जिन लोगों के पास में millennia debit card होता है या फिर millennia credit card होता है उसका जो interaction होता है उसको वो या तो रिट नहीं करते हैं या फिर उनको cashback के बारे में पता नहीं होता है और ऐसी इस्तदी में आप कई भी भी अगर merchant पर transaction करने जाएंगे या फिर आप online platform के थुरू कोई भी product को purchase करेंगे कोई भी service को buy करें किसी भी type का आपका utilities bill पे हो गया ऐसी जगर पर अगर अगर अपने millennia debit या पर credit card के थुरू transaction करते हैं तो आपको cashback दिया जाता है और वही interaction आपको पता नहीं होने के कारण और आपको या पर cashback नहीं दिया जाता तो गयर आपको अपने debit या पर credit card के थुरू transaction कैसे करना है आपके पास अगर millennia debit card है या फिर millennia credit card है तो उसके थुरू आप कैसे transaction करेंगे तो आपको या पर cashback दिया जाएगा पूरी information आपके साथ में share करने वाला हूं तो वीडियो को आप end तक देखते रहिए and आपने अभी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो इन बेटन पर click करके और millennia credit card है तो लगबक दोनों का interaction सेम है debit card में आपको 5% का cashback दिया जाता है वो अगर आप smart buy या फिर PZF के थुरू transaction करते हैं तो आपको याँपे 5% का cashback आपको अपने transaction पर दिया जाता है जबकि अगर आप credit card से directly Amazon, Clipcard, Bookmyso, Swiggy जैसे platform पर आप transaction करते हैं तो आपको अपने debit card पर 5% का cashback देखने को मिल जाता है तो देखा जाए तो debit card और credit card में याँपर ज़्यादा को different नहीं है क्योंकि millennia debit card पर भी वो आपको benefit मिलते हैं जो millennia credit card पर दिये जाते हैं बस याँपर कुछ interaction का फरक होता है वैसे guys ये तो आपको पताए होगा कि credit card पर आपको एक limit provide की जाती है उस limit में से आप कितना भी पैसा spend कर सकते हैं and debit card से अगर आप कोई भी spend करते हैं खर्च करते हैं कईवे भी अगर आप swipe कराते हैं तो आपका जो पैसा होता है वो आपके saving account से deduct हो जाता है तो दूस्तों millennia debit card user के लिए मैं interaction बताना चाहता हूँ अगर आप SDFC millennia debit card के थूו online transaction करते हैं या भी offline transaction करते हैं तो आपको या पर कुछ interaction का ध्यान रखना रखना होता है अगर आप online transaction करते हैं तो आपको only for smart buy खुर visit करना है जिस website से आप product purchase करना है या फिर किसी service को buy करना है तो only for आपको smart buy के थूँ land करना है smart buy website पर आपको visit करना है अपने registered mobile number से आपको अपने एकाउंट को लोगिन कर लेना है जो भी स्मार्ट बाई का एकाउंट है उस पर आपको लोगिन करना है और वहाँ पर आपके सामने Amazon Flipkart, Swiggy, BookMySource ऐसे बहुत सारी वेबसाइट होती हैं जिसको आप डेली यूज में लेते हैं तो अल्लिफोर आपको स्मार्ट बाई के थुरू उस वेबसाइट पर लेंड करना है लेंड करने के बाद आप Amazon Flipkart किसी भी वेबसाइट से अपने प्रोडेक्ट या फिर सर्विस को बाई कर सकते हैं अब यहाँ पर आपको बेनिफिट क्या होगा अगर आप स्मार्ट बाई के थुरू ट्रांजक्शन करेंगे तो आपको यह पर फाइव परसेंट का cashback दिया जाएगा और यह cashback आपके debit card पर दिया जाता है और जो भी cashback eligible cashback होगा वो आपके account में आपके debit card में 90 days में credit हो जाएगा जिस दिन आप transaction करेंगे उस दिन से लेके 90 days याने की 3 महीनों में आपके debit card में जो cashback होगा जो भी आपके transaction के according eligible cashback होगा वो आपके debit card पर credit कर लिया जाएगा अगर आपको smart buy के through shopping करनी है तो पहले वीडियो अल्रेडी बना हुआ है आई बटन पर या फिर वीडियो के down आपको link मिल जाएगी तो काईस आपकी first privacy क्या होनी चाहिए जब भी आप online transaction करें तो आपको smart buy के through visit करना है इसके अलावा आपको page app पर भी 5% का cashback दिया जाता है और आप अगर directly किसी website पर visit कर लेते हैं बीना किसी smart buy के through तो आपको याँपे 5% का cashback दिया जाता है जो भी आप shopping करेंगे उस value के according आपको याँपे 5% का cashback दिया जाता है इसके अलावा आपको याँपे 1% का cashback दिया जाता है अगर आप offline store से कोई भी सामान purchase करते हैं और POS swipe machine के through आप अपना transaction करते हैं तो जो value आप भाँपर pay करेंगे उसके according आपको 1% का cashback दिया जाएगा और इसी के साथ में अगर आप wallet to load करते हैं अपने debit card का यूज करके Paytm, Mobik, Peek जैसे platform पर आप अपने debit card के through पैसा add करते हैं तो आपको 1% का cashback दिया जाता है लेकिन गाइस अगर आपके पास में millennia credit card है तो आप directly अगर Amazon, Flipcard, Swiggy, Bookmaso जैसे platform पर विजिट करेंगे तो आपको यहाँ पर डारेक्ट लिग 5% का cashback मिल जाएगा बट आपके पास में अगर debit card है millennia का तो आपको smart buy के through land करना है या फिर visit करना है I hope understand your SDFC, millennia debit card, cashback, term and condition Guys उमीदा आपको यह जानकारी अच्छे लगी होगी अगर वीडियो अच्छा लगा हो, information आपको अच्छे लगी हो तो वीडियो को like करें, अपने friend circle में share करें and हमारे channel को आप subscribe जरूर करें और आपका doubt है, कोई भी और confusion है तो वीडियो में आप comment कर सकते हैं ताकि मैं आपकी help कर पाऊ